Shalom, most high in Christ की आशीर्वाद। मैं Captain Joel of Israel United in Christ. Bharat और पाकिस्तान में फैले हुए बारह आदिवासियों को नमस्कार। यशायाह ग्यारह ग्यारह के अनुसार उस दिन यहोवा उसने फिर हाथ बढ़ाया, वह अपने बचे हुए लोगों को वापस लाएगा। वहां उन्होंने अशूर से, मिस्र से, पत्रोस से, शिनार से, हमात से, कूश से और एलाम से और समुद्र के द्वीपों से मोल लेकर छुड़ाएगा। एलाम आज भारत, पाकिस्तान और ईरान है। वह आपके पास विभिन्न लोगों का समूह है, यानी सिद्दी, Sheedis और एफ्रो ईरानी है। आज हम बाइबल के काले यहूदी और थॉमस दी इवेंजेलिस्ट भारत के काले यहूदियों से मिलने के बारे में बात करेंगे। यिर्मयाह चौदह दो के अनुसार यहूदियों का छाती धड़क रही है, इसके दरवाजे फीके पड़ रहे हैं, ओ बदहवास होकर जमीन पर गिर पड़े। यरूशलेम से एक रोना सुनाई देता है। हम क्यों कहते हैं कि असली यहूदी काले हैं? आदिकांड के दो सात के अनुसार परमेश्वर ने मनुष्य को भूमि की मिट्टी से रचा है और उसके नथानों में जीवन का श्वास फूंक दिया। मनुष्य एक जीवित आत्मा बन गया। पहला मनुष्य आदाम धूल और मिट्टी से बना था। जैसे जैसे आप गहराई में जाते हैं, यह गहरा होता जाता है। आदाम एक काला आदमी था। परम गीता अध्याय एक एक के अनुसार गीतों में सबसे सुंदर गीत परम गीत है। पांचवा भाग, मैं काला हूं, लेकिन यरूशलेम के बेटियों, मैं केदार के तंबुओं और सुलेमान के पर्दों के समान सुंदर हूं। राजा सोलोमन एक काला आदमी था, वह जुदा के गोत्र का है। और एक वाक्य देखेंगे, अय्यूब अध्याय तीस तीस के अनुसार, मेरा शरीर का चमड़ी पूरी तरह काला पड़ गई है, गर्मी से हड्डियां झुलस गई है। अय्यूब कहता है, मेरा चमड़ी काला है। बाइबल के अनुसार अय्यूब काला इंसान था। आइए बाइबल के अनुसार यीशु क्रिस्त की एक सच्ची तस्वीर प्राप्त करें। प्रकाशित वाक्य का अध्याय एक एक के अनुसार।
इन शब्दों ने यीशु ने कहा, भगवान ने उन्हें उन चीजों के बारे में बताया जो जल्दी ही होने वाली थी, उसके सेवकों को दिखाने के लिए, और उसने अपने स्वर्गदूत को भेजकर उसके द्वारा अपने दास यूहन्ना को बताया। यीशु मसीहा का रहस्योद्घाटन है। यीशु मसीहा की सच्ची छवि को प्रकट करता है। प्रकाशित वाक्य एक चौदह के अनुसार उसके सिर और बाल श्वेत ऊन वन पाले के जैसे उज्जवल थे और उसकी आँखें आग की ज्वाला की नाई थी। यीशु मसीहा के बाल कपास की तरह सफेद थे। यीशु मसीहा के बाल सफेद और ऊनी थे। निग्रो बालों की बनावट या हम उसे एफ्रो बाल कहते थे। उसके पांव उत्तम पीतल के समान है जो भट्टी में तपते हैं और उसका शब्द बहुत जल के शब्द के समान है। यीशु मसीहा के पांव उत्तम पीतल के समान है। पीतल किस रंग का है? भूरा। जब आप भट्टी में पीतल जलाते हैं तब मिट्टी का रंग जैसा हो जाता है। बाइबल के अनुसार यीशु मसीहा काले थे, कभी गोरे नहीं। गोरे यूरोपियों ने आकर हमें सीजर बोर्जिया नाम के एक झूठे आदमी की छवि दी। यूहन्ना अध्याय चौदह नौ के अनुसार यीशु ने उससे कहा, हे फिलिप्पुस, मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूँ और क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है। तू क्यों कहता है कि पिता को हमें दिखा? यीशु मसीहा अपने पिता परमेश्वर के समान दिखाई देता था। यीशु मसीह ने फिलिप्पुस से कहा, यदि तू मुझे देखा है तो मेरे पिता को देखा है। यानी यीशु बिल्कुल उनके पिता जैसे दिखते थे। आइए देखेंगे कि वो कैसे दिखते थे। दानिय्येल अध्याय सात नौ के अनुसार मैंने सिंहासनों को गिरने तक देखा है। मैं अपनी आँखों से उन सभी प्रमुख राज्यों को देख सकता हूँ जो सत्ता से गिर गए हैं। उन दिनों पूर्वज बैठे थे, पुराने देवता।
भगवान पृथ्वी के निर्माण से पहले थे। उन्होंने दिनों का निर्माण किया। सातवें दिन भगवान बैठ गए, जिसका अर्थ है कि भगवान को सिंहासन पर बैठने का अधिकार है। उसके वस्त्र हिम के समान श्वेत थे। परमेश्वर के वस्त्र श्वेत थे। परमेश्वर को वस्त्र धारण करने के लिए उसके पास शरीर होना चाहिए। उसके बाल निर्मल ऊन के समान और उसका सिंहासन जलते हुए ज्वाल के समान और उनके पहिए जलती हुई आग के समान है। भगवान के सिर के बाल शुद्ध ऊन की तरह है। भगवान के बालों की बनावट एफ्रो बालों की तरह है। यीशु मसीहा और काले लोगों के बाल एक जैसे हैं। भगवान एक ऊनी बालों वाला काला इंसान है। थॉमस, जो बारह शिष्यों में से एक थे, एक काला यहूदी, जिन्होंने भारत के काले शिष्यों का दौरा किया था। अब देखते हैं India and the Apostle Thomas किताब का 133 पन्ने पर। क्रांगनोर पुराने मलाबार रियासतों की एक सीट थी और उस तट पर यहूदियों और ईसाइयों की प्रारंभिक परंपराओं के लिए प्रसिद्ध है। ऐसा कहा जाता है कि मनस्सी आदिवासी के काले यहूदी यहाँ सबसे पहले बसे हुए थे और वहाँ एक हजार से अधिक वर्ष तक बसे रहे थे, जहाँ यह कहा जाता है कि सेंट थॉमस ने सबसे पहले भारत के तटों पर उपदेश दिया था। इसके अलावा अफ्रीका के सामान्य इतिहास भाग पाँच में देखा तो 16 से 18 शतमान तक उल्लेख किया गया है कि जंजीरा का द्वीप, जो गुजरात से ज्यादा दूर नहीं है, आज सहित प्राचीन काल में उत्तर पश्चिम भारत की समुद्र व्यावहारिक गतिविधि का हिस्सा था। इसमें आज का मुंबई और कोंकण तटीय क्षेत्र शामिल है। स्थलीय परंपराओं को माने तो जंजीरा द्वीप में बसने वाले सिद्दी अफ्रीकी थे, जो उन्नीस सौ नवासी में गुजरात से आए थे। ये लोग काले यहूदी थे जो अफ्रीकी गुलामों के वंशज थे, जिन्होंने दक्षिण भारत में कोच्चि छोड़ दिया था। हालाँकि बाइबल के अनुसार यहूदी काले थी। बाइबल की भविष्यवाणी के अनुसार हमारे लोग उन जगहों पर बिखरे हुए थे जो उन राष्ट्रों की विशेषताओं को पालन करते थे जिन्हें उन्होंने गुलाम बनाया था। भारत के इजरायलियों की तरह पाकिस्तान और ईरान में कई अन्य देशों के साथ घुल मिल गए हैं, उनकी विशेषताओं को प्राप्त कर लिया है। दलित भारत, पाकिस्तान और आदिवासियां दुनिया भर फैला है। A tribute to the Negro.
पन्ना चौसठ देखे तो यहूदियाँ पहले से बताए गए कारणों से उन्होंने अपनी विशेषताओं को अन्य राष्ट्रों के उन लोगों के साथ कुछ हद तक आत्मसात कर लिया है जिनके बीच वो बिखरे हुए थे। रंग में अनंत काल की अनिश्चितता के संबंध में निश्चित रूप से एक बहुत ही उल्लेखनीय उदाहरण है। जो लोग इसराइल की भूमि में यहूदी होने का दावा करते हैं वो असली यहूदी नहीं है जो यहूदी धर्म में परिवर्तित हो गए हैं। हम अपनी संस्कृति को खो रहे हैं क्योंकि हम गुलाम हैं। आइए देखते हैं यीशु स्वयं क्या कहते हैं। रहस्योद्घाटन दो नौ के अनुसार, मैं आपके कार्यों को, क्लेश को और गरीबी को जानता हूँ, लेकिन आप अमीर हैं। मसीहा गरीबी और क्लेश में सच्चे यहूदियों की बात कर रहे हैं, लेकिन हम अमीर हैं। बाइबल के वादे सच्चे यहूदी हमारे हैं। मैं जानता हूँ अन्य जाति यहूदी होने का दावा करके तुम्हारा अपमान कर रहे हैं, परंतु वो शैतान की जमात के हैं। इसराइल के लोग दावा करते हैं कि वो यहूदी है, लेकिन यीशु मसीह ने उन्हें शैतान कहा है। भारत के सिद्दी और पाकिस्तान के Sheedis सच्चे यहूदी है जो बाइबल के अनुसार इसराइल के बच्चे हैं। ये बात हम सबको पता होना जरूरी है।